हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। अगर आप अपने घर के लिए best stainless steel gas stove लेना चाहते हैं तो आप एकदम सही वीडियो पे आए हैं, क्योंकि आज हम आपके लिए five best stainless steel gas stove in India लेके आए हैं, जिन्हें हमने चूज उनके फीचर्स, कस्टमर फीडबैक और आपके बजट को देख के किया है। और आपको उनको लेटर टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हमने हमारे five best stainless steel gas stove in India के बीच कंपैरिजन किया है। और इस लिस्ट में हमने ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों टाइप के गैस स्टोव इंक्लूड किए हैं। इसके अलावा आपको इसमें टू, थ्री और फोर बर्नर के गैस स्टोव देखने को मिलेंगे। तो आप अपनी कुकिंग प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग इनमें से कुछ भी चूज़ कर सकते हैं और इन सब के बाइंग लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। और हमारी लिस्ट में top five best stainless steel gas stove in India है Vidiem का G S S three one seven nine A Viva stainless gas stove, Glen का stainless steel gas stove और Sunflame शक्ति का stainless steel gas stove और Elica का stainless steel gas stove और बटरफ्लाई का matchless stainless steel gas stove. तो चलिए अब हम हमारे five best stainless steel gas stove in India के बीच कंपैरिजन करते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनकी बॉडी के बेस पे। तो आपको इन पांचों ही गैस स्टोव में स्टेनलेस स्टील की बॉडी देखने को मिलती है, जो ज़्यादा ड्यूरेबल होती है और उसकी लाइफ भी ज़्यादा होती है। और अगर मैं बात करूँ टाइप की, तो आपको Glen के stainless steel gas stove में ऑटोमेटिक गैस स्टोव देखने को मिलता है, जिसमें आप बिना लाइटर या मैचस्टिक के इस गैस स्टोव को चला सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ बाकी सब गैस स्टोव की, तो वो आपके मैनुअल गैस स्टोव होते हैं, जिसे चलाने के लिए आपको लाइटर या मैचस्टिक की ज़रूरत होती है। वहीं अगर मैं बात करूँ बर्नर टाइप की, तो आपको इन पांचों ही गैस स्टोव में ब्रास के बर्नर देखने को मिलते हैं और आपके ब्रास के बर्नर एल्यूमिनियम के कंपेयर में मोर ड्यूरेबल होते हैं और एनर्जी एफिशिएंट भी होते हैं। और अगर मैं बात करूँ नंबर ऑफ बर्नर्स की, तो आपको Vidiem और बटरफ्लाई के गैस स्टोव में थ्री बर्नर मिलते हैं, जिसमें आपको एक जंबो और एक मीडियम और एक स्मॉल साइज़ का बर्नर मिलता है। वहीं अगर मैं बात करूं Glen के stainless steel gas stove की, तो इसमें आपको फोर बर्नर मिलते हैं, जिसमें आपको एक हाई फ्लेम का बर्नर और एक बिग फ्लेम और टू स्मॉल फ्लेम के ब्रास बर्नर मिलते हैं। वहीं अगर मैं बात करूं Sunflame के Shakti stainless steel gas stove की, तो इसमें आपको टू बर्नर मिलते हैं, जिसमें आपको एक बिग साइज़ का और एक स्मॉल साइज़ का ब्रास बर्नर मिलता है। और अगर मैं बात करूं Elica के stainless steel gas stove की, तो इसमें आपको फोर ब्रास के बर्नर मिलते हैं, जिसमें आपको दो मीडियम साइज़ के और दो स्मॉल साइज़ के ब्रास के बर्नर मिलते हैं। और अगर मैं बात करूं कंट्रोल फीचर की, तो उसे बताने से पहले अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लग रही है तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं हमारे कंट्रोल फीचर की। तो आपको इन पांचों ही गैस स्टोव में रोटेटरी प्लास्टिक नोब देखने को मिलता है। और अगर मैं बात करूं कि आपके इन पांचों गैस स्टोव में स्पिल ट्रे इंक्लूडेड है या नहीं, तो आपको इन पांचों ही गैस स्टोव में स्टेनलेस स्टील की स्पिल ट्रे मिलती है, पर आपको सिर्फ Vidiem, Sunflame और बटरफ्लाई के गैस स्टोव में रिमूवेबल स्पिल ट्रे मिलती है। और अगर मैं बात करूं कि आपको इन गैस स्टोव में एक्स्ट्रा पेन सपोर्ट मिलता है या नहीं, तो आपको सिर्फ Glen के गैस स्टोव में एक्स्ट्रा पेन सपोर्ट मिलता है। इसमें आपको फोर एम एम का thick extra strong pan support मिलता है। और अगर मैं बात करूं वेट की, तो आपका Vidiem का गैस स्टोव 6.5 केजी का है और आपका Glen का गैस स्टोव 7.6 केजी का है और आपका Sunflame का गैस स्टोव 2.85 केजी का है और Elica का गैस स्टोव आपका 5.97 केजी का है और बटरफ्लाई का गैस स्टोव आपका 5 केजी का है। और अगर मैं बात करूँ वारंटी की, तो आपको Vidiem और बटरफ्लाई के गैस स्टोव में फाइव ईयर की वारंटी मिलती है। वहीं आपको बाकी सारे गैस स्टोव में सिर्फ टू ईयर की वारंटी मिलती है। और अगर मैं बात करूँ प्राइस की, तो मैं आपको पहले ही बता दूँ, इन सब के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो लेने से पहले एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके प्राइस ज़रूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको Vidiem का ये गैस स्टोव अमेजोन पे six thousand seven hundred ninety rupees में मिल जाएगा और Glen का ये ऑटोमेटिक गैस स्टोव आपको ten thousand six hundred forty six rupees में मिल जाएगा और Sunflame का ये गैस स्टोव आपको one thousand nine hundred sixty five rupees में मिल जाएगा और Elica का ये stainless steel gas stove आपको five thousand three hundred fifty rupees में मिल जाएगा और बटरफ्लाई का ये गैस स्टोव आपको four thousand six hundred ten rupees में मिल जाएगा। और आप अगर इन सब गैस स्टोव के अलावा कोई और होम अप्लाइंसेस लेना चाहते हैं तो उसका रिव्यू आप हमारी वेबसाइट टॉप होम अप्लाइंसेस पे चेक कर सकते हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारे सारे best stainless steel gas stove in India के बाइंग लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। I hope आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी। अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon, क्योंकि हम ऐसे ही कंपैरिजन वीडियो लाते रहते हैं। और मैं मिलती हूँ आपको किसी नए वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।